Consensual sex between minors, would it be termed romantic or would it be an offense? Basically जो हम यहां पर बात कर रहे हैं कि अगर दो बच्चों में, अगर दो बच्चे, एक लड़का और एक लड़की 18 साल से छोटे हैं, उनकी एज 18 ईयर से कम है, तो क्या उस केस में अगर उन दोनों में कोई फिजिकल रिलेशनशिप बनता है तो उस केस में हम लोग उनको एक punishment देंगे या फिर ये मानकर चलेंगे कि यहां पर जो ये रिलेशन है it would be a romantic relationship, right? तो you see basically आज हम ये टॉपिक इसलिए कवर कर रहे हैं क्योंकि रिसेंटली supreme court ने टू डेज बिफोर एक जजमेंट डिलीवर करी जहां पर supreme court of india ने कैलकाटा high court को काफी यहां पर गुस्से में ये बोला कि आपने एक कंसेंशुअल रेप को, consensual sex को रोमांटिक यहां पे कैसे बोल दिया, जहां पर एक लड़के की उम्र थी 25 years and the girl and the age of the girl was only 14 years. यहां पर एक चीज समझ के चलिए कि हम लोग बात कर रहे हैं कंसेंशुअल रिलेशनशिप की। And what is the meaning of the term consensual? यानी कि विद कंसेंट, कि लड़का और लड़की की कंसेंट है। अब वो मेजर नहीं है बट माइनर है, तो उस केस में वो ऑफेंस होगा या फिर वो एक रोमांटिक रिलेशनशिप कहलाएगा। आज हम इसके ऊपर डिस्कस करने वाले हैं। और ये चीज ये हम लोग डायरेक्टली इस चीज को एक punishment नहीं बोल रहे हैं, इसका रीजन ये है क्योंकि supreme court की आज की जजमेंट और supreme court की पिछले साल की एक जजमेंट आपस में कहीं ना कहीं कॉन्ट्राडिक्टरी भी है, जिसके रिगार्डिंग हमें बात करनी पड़ेगी। But we will discuss the complete law, right? Hello Afzal, right? You see consensual sex between minors. Recently Supreme Court का, Supreme Court के पास कैलकाटा high court से एक केस जाता है in reference to the right to privacy of the adolescents. और एडोलिसेंस की मतलब, एडोलिसेंस मतलब 12 से लेके 16, 17, 18 साल वाली उम्र के बच्चे, जहां पर supreme court of india ने देखा कि भैया कैलकाटा high court के पास एक केस गया जहां पर एक 25 साल का लड़का और 14 साल की लड़की आपस में इन्वॉल्व थे। अब उनमें जो फिजिकल रिलेशनशिप था वो कंसेंशुअल था, वो एक दूसरे की कंसेंट के साथ था, और उसी कारण कैलकाटा high court ने इस केस में जो यहां पर लड़का था उसको punishment नहीं दी। इनफैक्ट ये बोल दिया कि यहां पर हम लोग स्पेशल कोर्ट की, यानी कि जो कोर्ट ऑफ सेशन था उसकी जजमेंट को सेट असाइड करके यहां पर यह बोलेंगे कि इस तरह की बातों को, इस तरह के जो केसेस हैं वहां पर लड़कों को प्रोटेक्शन मिलनी चाहिए। Now can you imagine यहां पर क्या हुआ? यहां पर कैलकाटा की बात है, एक 25 साल का लड़का, एक 14 साल की लड़की है, उनमें आपस में रिलेशन बने विद कंसेंट।
अब यहां पर लड़के के ऊपर चार्ज लग गए रेप के। अब ये भी पॉइंट ध्यान में रखना कि अगर एक लड़की माइनर है, ये तो मैं अभी 14 इयर्स की बात कर रहा हूं, अगर यहीं पे लड़की 17 इयर्स की हो और लड़का 21 या 20 इयर्स का हो, तब भी यहां पर सेम चार्ज लगेगा कि भैया बंदे ने यहां पर रेप की है। अब इसी केस में जब स्पेशल कोर्ट के पास गए तो स्पेशल कोर्ट ने तो यहां पे रेप के ऑफेंस के लिए कन्विक्ट कर दिया, बट high court ने एक्विटल ऑर्डर का पास कर दिया। रीजन बीइंग ये बोल के कि यहां पर इट वाज विद कंसेंट। और यहीं पर supreme court के पास गया, जहां पर supreme court ने क्रिटिसाइज किया, यहां पर क्रिटिसाइज किया to the Calcutta high court for observing in a judgment that the protection of the children from the Sexual Offences Act 2012 यानी कि POCSO Act must be amended. जहां पर कैलकाटा high court ने क्या बोला कि यहां पर पॉस्को एक्ट को अमेंड किया जाए, क्यों? टू डीक्रिमिनलाइज। यहां पे क्या बोल रहे हैं कि भैया डीक्रिमिनलाइज किया जाए किस चीज को? Decriminalise consensual sexual acts involving adolescents above 16 years, involving adolescents above 16 years. अब ये बात सुन के आप लोग हैरान जरूर होंगे और होना भी चाहिए कि यहां पे क्या बोल रहे हैं कि जो पॉस्को एक्ट में एज दी हुई है हमें 18 इयर्स, सिंपल सी बात सुनो, जो पॉस्को में हमें एज दी गई है कि भैया 18 years is a age of the majority. Majority age क्या है? 18 इयर्स है। india में तो शादी की एज भी लड़कियों की 18 है और लड़कों की, अ, 21 है, और वोट करने की राइट भी 18 इयर्स के बाद मिलता है। तो कैलकाटा high court क्या बोल रहा है कि आजकल के जो बच्चे हैं उनमें जो फिजिकल रिलेशनशिप्स हैं वो स्कूल में ही एस्टेब्लिश हो जाते हैं। और ऐसा भी नहीं है कि नहीं होता, यहां पर ये फैक्चुअल बात है कि बहुत सारे बच्चे आजकल स्कूल में आपस में इन्वॉल्व हो जाते हैं। और अगर कहीं जगह पे एक लड़की है 16 साल की और लड़का है 17 इयर्स का, यानी कि दोनों के दोनों एडोलिसेंट्स हैं बट बोथ आर minors, तो उस केस में होगा क्या? अगर यहां पे एक लड़की है 16 इयर्स की और लड़का है 17 इयर्स का, एंड इन दोनों में एक सेक्सुअल रिलेशनशिप एस्टेब्लिश होता है विद कंसेंट, कंसेंट के साथ, तो उस केस में भैया लड़के के ऊपर यहां पे रेप के चार्जेस लग जाते हैं, प्लस पॉस्को भी के यहां चार्जेस लग जाते हैं। पॉक्सो एंड आईपीसी दोनों में यहां पे लड़के को कन्विक्शन हो जाती है, जिसके कारण पिछले 2 साल से लगातार काफी सारे हाई कोर्ट्स ने यहां पर इस बात को चिंताजनक बताया है कि आजकल के एडोलिसेंट्स में ऐसे केसेस काफी सारे होते हैं, and there are many cases जहां पे 16-17 साल के बच्चे को जेल में डाल दिया जाता है और उनको बेल भी नहीं मिलती है। और उन्होंने किया क्या है that they have been into a relationship with someone with consent, और वहां पे एक टर्म यूज किया उन्होंने that this is a consensual non exploitative sex.
नॉन एक्सप्लॉइटेटिव, इस टर्म को यहां पर ध्यान रखो। क्या बताया जा रहा है कि अगर दो बच्चों में 16 साल से बड़े हैं और उनमें consensual sex हो रहा है, वो भी नॉन, नॉन एक्सप्लॉइटेटिव, तो उस केस को यहां पर डीक्रिमिनलाइज कर दिया जाना चाहिए। अब supreme court यहां पे क्या बोल रहे हैं कि नहीं, high court की बात को यहां पे डिसअप्रूवल तो बताया और यह बताया गया कि नहीं भैया हमें आईपीसी में जाना पड़ेगा और पॉक्सो में जाना पड़ेगा। पॉक्सो में ऑलरेडी क्या एज दी गई हुई है, सिक्स, एटीन ईयर्स हमें एज दी गई है। और supreme court ने यहां पे डायरेक्टली high court को यह बोला कि आपका काम लॉ को इंप्लीमेंट करना है, ओपिनियन देना नहीं है। Can you see that कि आपका काम यहां पे लॉ को इंप्लीमेंट करना, और लॉ क्या बोलता है कि अगर 18 इयर्स से कम कोई भी लड़की और उसके साथ किसी भी तरह का रिलेशनशिप डेवलप होता है तो वो ये रेप में जाएगा और वो पॉक्सो में भी ऑफेंस है, प्लस इंडियन पिनल कोड में वो सेक्शन नंबर 375 सिक्सली में फॉल कर जाएगा, जहां पे अगेन वो रेप की डेफिनेशन में फॉल करेगा। Now you see, यहां पर supreme court of india ने high court को तो बोल दिया, supreme court of india ने high court तो ये सब कुछ बोल दिया, सेकेंडली ये चीज भी बोली यहां पर that courts have to implement the law and not to do the violence against the law. कि आप बोल रहे हो कि ये लॉ को बदल दो, इसको डीक्रिमिनलाइज कर दो, इसलिए हम इस बंदे को एक्विट कर रहे हैं। मैं आप लोगों से पूछ रहा हूं बीइंग अ लॉ स्टूडेंट, क्या क्या यहां पर कैलकाटा high court को ऐसा करना चाहिए था? हम यहां पर बीइंग अ high court, कोई भी जज है वो ओपिनियन अपनी ऑब्जर्वेशन जरूर दे सकते हैं कि मे बी आने वाले टाइम में इस तरह के लॉस को हमें खत्म करना चाहिए जहां पर एक कंसेंशुअल रिलेशनशिप है 16-17 साल के बच्चों में। बट आप आज के दिन अगर जजमेंट इसके, इसके अकॉर्डिंग ले रहे हो तो आप गलत हो ना, फिर तो आप गलत हो रहे हो ना कि आप बोल रहे हो कि यार लॉ ये होना चाहिए और मैं जजमेंट ऐसे दूंगा, बट लॉ ऐसा है ही नहीं। हमारा लॉ ऑलरेडी यहां पर क्लियरली बताया कि अगर 18 साल से छोटी बच्ची है तो यहां पर वो रेप में फॉल करेगा। प्लस हमारे पास supreme court की जजमेंट है जहां पर जो एज है, जो एज है वो 15 से 18 कर दी गई है for the women in the independent thought versus union of India. तो supreme court ने यहां पर कैलकाटा high court तो सब कुछ सुना दिया, बट अब मैं यहां पर बात करूंगा कि क्या ये कंसेंशुअल सेक्सुअल एक्ट्स रोमांटिकली टर्म होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए। पहले तो आप सब लोग मुझे बताओ एक सिंपल से एग्जांपल में, जो हमने यहां पे एग्जांपल लिया कि 16-17 साल का लड़का है और 16-17 साल की लड़की है, यानी कि जो उनका एज डिफरेंस है वो ज्यादा नहीं है, ऑलमोस्ट सेम उनका मेंटल यहां पर डेवलप्ड है, सेम यहां पर बच्चे स्कूल में पढ़ रहे हैं और सेम यहां पर उनका मेंटल डेवलपमेंट है। अगर यहां पे विद कंसेंट उन दोनों में कोई रिलेशनशिप बनता है तो लड़की को तो कोई punishment ऑब्वियसली नहीं मिलती, बट लड़कों को डायरेक्टली अरेस्ट किया जाता है, रेप के लिए उनको कन्विक्ट किया जाता है, उनको कभी बेल नहीं मिलती क्योंकि रेप के लिए उनको कन्विक्ट कर दिया गया, उनके ऊपर चार्जेस यहां पे लग चुके हैं। प्लस अब यहां पर अगर एक बार चार्जेस लग गए तो मान के चलो कि पूरी लाइफ खराब, उसके बाद कभी भी कोई करियर डेवलप नहीं होगा, कभी भी कोई करियर सेट नहीं होगा, चाहे कोर्ट उनको एक्विट ही क्यों ना कर दे, राइट। तो मेरा क्वेश्चन ये है कि क्या ये कंसेंशुअल सेक्सुअल एक्ट हमें हमारे पार्लियामेंट, हमारे supreme court को सोचना चाहिए कि इसको डीक्रिमिनलाइज कर देना चाहिए अगर यहां पर एज 16 टू 18 है। Yes, tell me Jayashree, Gautami, unique, all of you, आप लोग मुझे अपनी राय बताइए, क्योंकि अभी हम लोग डिस्कस करेंगे काफी कुछ कि भैया आउट ऑफ इंडिया लॉ क्या है, supreme court ने पहले क्या बोला हुआ है 2023 में। आप सब लोग मुझे बताइए कि what do you people think, right? You see, आज यहां पर supreme court ने कैलकाटा high court को लड़ दिया। अब मैं आपको लिए बात करूंगा आज से एक साल पहले की, लगभग लगभग एक साल पहले की। ये बात अगस्त की है, Harsh Vibhor Singhal versus Union of India. 19 अगस्त को 2023 में हमें जजमेंट देखने को मिली। Today is what? Today is क्या अभी अगस्त का महीना चल रहा है और मतलब एक साल एक हफ्ता हुआ भी इस जजमेंट को आए। अब इस जजमेंट में देखिए यहां पर तीन जजेस हैं। One is CJI of the India DV DY Y Chandrachud ji, justice JB Pardiwala and justice Manoj Mishra ji. इनके पास एक रिट पिटीशन फाइल की जाती है, इनके पास एक रिट पिटीशन फाइल की जाती है सेम चीज को लेके, that consensual sex between 16 to 18 years जो कि लॉ के अकॉर्डिंग पनिशेबल है, उसको हम लोग यहां पे खत्म कर दें। You see यहां पर चैलेंज किया था, challenging the virus of the statutory rape laws that criminalize the sexual uh, consensual sex between the 16 to 18 year olds. और यहां पे क्या होता है, एपेक्स कोर्ट यहां पर इस पीआईएल को एक्सेप्ट भी करते हैं। एक्सेप्ट करके यहां पे क्या बोलते हैं कि हमें इसका रिस्पॉन्स सेंट्रल गवर्नमेंट से लेना पड़ेगा। इनफैक्ट हम भी ये चीज मानते हैं कि पिछले कुछ समय से, पिछले चार पांच सालों से बहुत सारे केसेस ऐसे आ चुके हैं जहां पर लड़कों के अगेंस्ट जो कि एडोलिसेंट्स हैं उनके अगेंस्ट बहुत सारे केसेस फाइल हो रहे हैं और बच्चों को जेल में डाल दिया जाता है। इवन दो उन्होंने कोई भी एक्सप्लॉइटेटिव यहां पे सेक्सुअल एक्ट नहीं किया, they were just in a relationship और वो किसी ना किसी तरह से लड़की के साथ कंसेंट में आ रहे हैं, तो यहां पर उनके अगेंस्ट केस चल जाते हैं। तो सेंट्रल गवर्नमेंट से खुद भी पहले ओपिनियन सीक किया हुआ है। लॉ अभी भी क्या है, law is still same, law आज भी वही है कि भैया 16 साल नहीं 18 साल, 18 साल से अगर छोटी बच्ची है तो उसके साथ कुछ भी होगा रेप माना जाएगा, चाहे कंसेंट है चाहे नहीं है। बट आज से एक साल पहले supreme court of india ने भी सेंट्रल कोर्ट, सेंट्रल गवर्नमेंट का यहां पर ओपिनियन मांगा था। And let me tell you, supreme court जाने से पहले Bombay high court, Madhya Pradesh high court and Delhi high court की भी ये जजमेंट आ चुकी थी सेम पॉइंट पर, जहां पर सेंट्रल गवर्नमेंट को यह बोला था कि हमें इस चीज को सोचना चाहिए और शायद हमें लॉ बदलना चाहिए। लॉ कैसे बदलना चाहिए, अब इसकी बात करते हैं। हमें यह बताया गया कि इंडिया में लागू किया जाना चाहिए Romeo Juliet law. Which law? Romeo, सब लोगों ने नाम सुना होगा कभी ना कभी रोमियो जूलियट का, तो right, the love story of the Romeo Juliet. Romeo Juliet law, Romeo Juliet clause हमें यह बताया गया कि india में भी शायद रोमियो जूलियट क्लॉज की जरूरत है। अब आप लोग बोलोगे कि सर ये रोमियो जूलियट क्लॉज क्या है? Now let me tell you कि Romeo Juliet clause is a clause जो कि india में तो नहीं है बट आउटसाइड india बहुत सारी कंट्रीज में ये एक लॉ चलता है। एंड रोमियो जूलियट क्लॉज हमें क्या बताता है? ये हमें यही चीज बताता है कि अगर बच्चा चाहे मेजर है चाहे माइनर है, अगर उन दोनों में लड़का और लड़की में फिजिकल रिलेशनशिप डेवलप हो रहे हैं विद कंसेंट और दोनों की जो मेंटली जो डेवलपमेंट है वो लगभग लगभग सेम है, यानी कि जो एज डिफरेंस है वो दो से तीन साल ही है, तो उस केस में किसी के ऊपर भी कोई चार्ज नहीं लगेगा। You see, हम लोग बात कर रहे हैं this particular Romeo Juliet clause in the most overseas jurisdiction, India के बाहर की बात कर रहा हूं, india के बाहर ये लॉ चलता है जहां पे क्या बोलते हैं किसी the laws of the statutory rape reprieve adults, adults को रिप्रीव मिल जाता है in the consensual, uh, consensual sex with minor if the difference in their respective biological age is 3 to 4 years and it is called as the Romeo Juliet clause. यानी कि अगर लड़का 20 साल का है और लड़की 17 इयर्स की है तो 3 साल का गैप हुआ। कोर्ट क्या बो-, आ, रोमियो जूलियट क्लॉज क्या बोल रहे हैं कि अगर इन दोनों में आपस में 3-4 साल का गैप है, राइट, और एक यहां पे अडल्ट है एक अडल्ट नहीं है, basically the boy is not, boy is adult and the girl is not adult, तो उस केस में हमें क्या देखना है, we have to see the capacity, the difference in the capacity, competency and the maturity of a 16 to 17 year and a 20 to 21 year old, and then they are treated as adults. हमें उनके माइंड की डेवलपमेंट को समझना होगा, डायरेक्टली यहां पे अडल्ट्स को कन्विक्ट नहीं करना, राइट। You see, अगर हम पूरे के पूरे लॉ की बात करते हैं, बट india में क्या है, india में at this point of time क्या सिचुएशन चल रही है, the courts are flooded. भैया बाढ़ आई हुई है ऐसे केसेस की जहां पर स्कूल के बच्चों में आपस में रिलेशनशिप डेवलप होते हैं और केस यहां पे फाइल होता है पॉक्सो एक्ट में directly against the school boy. The courts in India are flooded with the cases on the rampant misuse of the POCSO Act. यहां पे बहुत मिसयूज हो रहा है, and then in which the consenting teenagers are prosecuted for acts that are simply become ill-, illegal simply because of their age. जो एक्ट्स इलीगल है क्योंकि उन्होंने कोई एक्सप्लॉइटेटिव एक्ट किया इसलिए नहीं, just because of their age, just and just because of their age. अगर मैं कैलकाटा high court की जजमेंट की बात करूं वो तो बिल्कुल ही गलत है, जहां पर एक बच्चा 25 साल का लड़का और बच्ची एक 14 साल के, वो तो clear that is an offence. But we are talking about the Romeo Juliet जहां पे 2-3 साल का डिफरेंस। अब यहां पे आप सब लोगों का डिफरेंट डिफरेंट ओपिनियन हो सकता है और होना भी चाहिए, पूरे के पूरे देश का ही होगा और पब्लिक ओपिनियन के साथ ही लॉ बनाए जाते हैं। अगर supreme court of India central government से, आ, लॉ की भाई परमिशन मांग रहा है कि इसको लेके आना है कि नहीं लेके आना, तो सेंट्रल गवर्नमेंट भी तो हम लोगों को ही रिप्रेजेंट करता है ना।
The government is representing us as a society, तो हम लोगों का ओपिनियन, आप सब लोगों का ओपिनियन, एक मेजॉरिटी ओपिनियन आगे जाके लॉ बनेगा, राइट? तो you see the judiciary over the last couple of years has repeatedly urged Delhi High Court, MP High Court and the Bombay High Court judiciary ने लगातार बार बार, ये supreme court of india बोल रहे हैं कि भैया जुडिशरी ने बार बार यहां पे गवर्नमेंट को बोला है to, to separate the age of consent from the age of marriage. Age of consent को एज ऑफ मैरिज से अलग कर दिया जाए। क्या बोल रहे हैं ये कि आज जो एज ऑफ मैरिज है for the women in the, uh, India is 18 years, valid age 18 है कि 18 के बाद एक शादी की जा सकती है। बट कंसेंट की अगर बात करी जाए, consent to make any physical relationship, तो कोर्ट क्या बोल रहा है कि ये एज 16 कर देनी चाहिए, इसके ऊपर एक अलग से लॉ आना चाहिए। आज हमारे देश में सेम लॉ है। लॉ क्या बोलता है कि अगर शादी से पहले आपने किसी भी तरह का फिजिकल रिलेशनशिप बनाया then you should be adult, क्योंकि भैया क्या बताया गया कि मैरिज एज 18 है, अडल्ट एज भी 18 है, और 18 से कम कभी भी रिलेशनशिप बनाया जाएगा it would be termed as a rape for, uh, against the guy, against the boy. तो उसी केस में यहां पे कोर्ट क्या बोल रहा है कि age of consent and age of marriage को अलग अलग कर दिया जाए, राइट। तो ये हमें यहां पर बात करनी है कि बेसिकली क्या आज इंडियन सोसाइटी उतनी डेवलप हो चुकी है कि हम लोग ये रिकॉग्नाइज कर लें कि एक 16 years old girl can have a physical relationship with a guy, कि अपने बॉयफ्रेंड के साथ अगर वो रिलेशनशिप में आती है तो लड़के के अगेंस्ट यहां पे डायरेक्टली चार्जेस नहीं लगेंगे। This is what we are talking about, right. तो you see the POCSO Act, the Prevention of the Sexual Offences Act 2012, it criminalizes with the sexual any sexual activity with or without the woman's consent when she is below 18, and it constitutes rape. वो डायरेक्टली यहां पर पॉक्सो में and Indian Penal Code section 375 sixthly clause में वो फॉल कर जाता है। क्या है भैया age of marriage for the girls 18 years and the for boys 21 years and the age of consent is 18 years. आज के दिन बात क्या चल रही है कि एज ऑफ कंसेंट को रिड्यूस करके क्या 16 इयर्स करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, both for the, uh, men and the women, both for the boy and the girl, right? Yes everyone tell. I am just gonna read one of the, uh, दो तीन आप लोगों के कमेंट्स, मैं देखना चाहता हूं कि आप लोग यहां पर क्या क्या डिस्कस कर रहे हो, right? Girl should be, uh, age 8.
ऑल राइट सर, आज पहली बार आपकी क्लास अटेंड किया है, बहुत अच्छा लगा। आपकी क्लासेस का टाइमिंग बता दीजिए। यूट्यूब पर मैं आपको इसी बजे मिलूंगा, नौ, साढ़े नौ, दस, लिंकिंग लॉ इसी चैनल पर लगभग लगभग डिनर करने के बाद नौ, साढ़े नौ, दस बजे मैं आपको मिलूंगा। आप लोग मुझे Telegram पर कनेक्ट कीजिए, ministry of legal affairs. Video के लास्ट में आपको Telegram का लिंक देके जाऊंगा, उसमें कनेक्ट कीजिए, आपको वहां पर सारे के सारे आपको लिंक्स वीडियोस के अवेलेबल मिलेंगे। और अब पेड क्लासेस की बात करो, Unacademy के चैनल की बात करो, वहां पर मैं आपको सुबह ग्यारह बजे से लेकर दो बजे तक लगातार क्लासेस देता हूं। Right now, what is the ground reality? The ground reality is that the adolescents below eighteen do indulge in the sexual activities. हम इस चीज को भूल नहीं सकते, हम इस चीज को नजरअंदाज नहीं कर सकते। This is true in the today's generation that the adolescents below eighteen years of age, they are indulging in the sexual activity, but even if they are doing it with consent, the act is considered illegal just because of their age. Just because of their age, criminalization and the stigmatization have led to the sexual and the reproductive health challenges. Another point, अगर यहां पे लड़का लड़की विद कंसेंट रिलेशनशिप बना रहे हैं, क्योंकि यहां पे ये एक्ट इलीगल है, तो यहां पर उनकी जो बॉडी में चेंजेस आते हैं, उनको कोई हेल्थ, यहां पर हेल्थ की प्रॉब्लम आती है, तो वो डॉक्टर के पास भी नहीं जाते, ना ही लड़की जाती है ना ही लड़का जाता है, जो कि एक नई प्रॉब्लम खड़ी कर रहा है। The criminalization and the stigmatization have led to the sexual and the reproductive health challenges, adolescency pregnancy, pregnancy and the early childbirth including unsafe abortions. Abortions करवाए जाते हैं, वो भी अगेन इलीगल थिंग। कोई एक एक्ट करनी जो कि इलीगल है just because of the age, उस चीज को खत्म करने के लिए, उसको छुपाने के लिए और अलग से गलत काम करने, अपनी हेल्थ का ध्यान न देना, एबॉर्शन करवाना, इलीगल यहाँ पे मेडिसिन खाना, ऑल that things, right. तो यहाँ पे रिप्रोडक्टिव हेल्थ चैलेंजेस यहाँ पे अलग आ रहे हैं एंड एफआईआर फाइल हो जाती हैं for against the boys and boys are arrested, उनको बेल नहीं मिलती and they suffer humiliation, denigrating and the stigmatization questions. पूरी की पूरी लाइफ उन लोगों की तो खराब हो ही जाती है। अब हमें यह भी देखना है कि भैया लॉ तो ये आया था, एक्चुअली में लॉ कौन लेके आता है? The parliament, the central government. Central government किसको रिप्रेजेंट करती है? हम लोगों को। वी एज द सोसाइटी हम लोगों को रिप्रेजेंट करते हैं हमारे particulars MP and the MLA जो हमारी स्टेट में और जो हमारे member of parliament and MLA जो हम जिसको हम लोग वोट देते हैं, और वो सब लोग मिलके पूरे के पूरे देश को रिप्रेजेंट करते हैं। तो जो भी लॉ बनता है वो हम लोगों की इंटेंशन ही है, तो ना वो एज ए सोसाइटी हम लोगों की इंटेंशन है। तो what is the intention of the legislature जब ये लॉ को लेके आया गया था कि एज एटीन होनी चाहिए, सिक्सटीन होनी चाहिए, तो उस समय supreme court ने बोला कि देखो इंटेंशन हमेशा ये रही है कि देखो अगर कोई विदाउट कंसेंट किसी के साथ फोर्सफुली किसी भी तरह का रिलेशनशिप ना, तो उस चीज को तो हम लोग ऑफेंस मानते हैं। This is the basic intention. But law कैसे बनाया गया हुआ है? According to the age. The question again same कि क्या एक जो यहाँ पे जो मैंडेटरी सिक्स एटीन इयर्स यहाँ पे एज रखी गई है, क्या उसको रिड्यूस करना चाहिए कि नहीं? So the intention of the legislature behind the rape law is to criminalize such consent of less than 18 years old persons who despite consent capacities when there is no deception, force और intimidation, blackmail, dominance, control और the fraud. ना कोई यहाँ पे फ्रॉड कर रहा है, ना कोई कंट्रोल कर रहा है, ना डोमिनेशन, ना फोर्स, ना इंटिमिडेशन, ना ब्लैकमेल, ना डिसेप्शन, फिर भी यहाँ पे उन बच्चों को जेल हो रही है, एडोलिसेंट्स को, जिसके कारण अलग से प्रॉब्लम्स और आ रही है। Plus Supreme Court seeks the reply of the central government, और सेंट्रल गवर्नमेंट ने आज तक इसके ऊपर बात नहीं करी। इनफैक्ट supreme court के पास ही एक साल बाद फिर से हमें ये पॉइंट ऑफ लॉ देखने को मिला through the Calcutta high court judgment, जहां पे supreme court ने अच्छा किया डांट दिया, क्योंकि इस केस में तो डिफरेंस भी बहुत ज्यादा है। But again the question is again in the news. So this is all about this particular law, जहां पे हमने क्या देखा कि india में आज का लॉ क्या है, 18 years is the age of the consent. Outside India in many jurisdiction क्या एज है, उसको भी हमने कम भी किया हुआ है as per the Romeo Juliet clause, उसके अकॉर्डिंग केस चलता है, right. State comprehensive judiciary batch, जहां पर आपको 18 मंथ्स में पूरी की पूरी Judiciary का कॉम्प्रिहेंसिव बैच करवाया जाएगा, including the major laws, minor laws, current affairs, GK GS plus the language classes. आपको कहीं और नहीं जाना, एक ही प्लेटफॉर्म पर आपको बेस्ट क्वालिटी टीचर्स के साथ सब कुछ आपको करवाया जाएगा। The whole team will teach you everything, जहां पर आप लोगों को अनलिमिटेड क्लासेस के एक्सेस मिलेगा, रिकॉर्डेड भी प्लस लाइव भी, और 700 से ज्यादा केस लॉस भी आपको इस पर्टिकुलर केस में, आ, इस पर्टिकुलर, आ, बैच में करवाए जाएंगे। और ये बैच आपका इंग्लिश मीडियम में रहेगा, यानी कि हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों में आपको ये बैच करवाया जाएगा, और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी आपको करवाए जाएंगे, प्लस 100 से ज्यादा टेस्ट सीरीज भी आपको इसी बैच में मिलेंगी, राइट। तो this is all about the batches. यहां पर आप कोई भी बैच को ज्वाइन कर सकते हो। This is a golden opportunity for you all. And one most important thing, at this point of time हम लोग आपके लिए लेकर आए हैं फ्री क्लासेस, और फ्री क्लासेस से मतलब है आपको कोई पैसा नहीं देना। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक अवेलेबल है, उस लिंक पे जाना है आपको। लिंक पे जाके आपको ये 5 दिन, टुडे इज ट्वेंटी सिक्स, 31 अगस्त तक लगातार 5-6 दिन आपको फ्री क्लासेस मिलेंगी, पूरा पूरा दिन अनअकैडमी के चैनल पर। आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, आपको सबकी सभी के सभी teachers, each and every one will teach you in free, और आप लोग इस पर्टिकुलर बैचेस में एनरोल कर सकते हो, अपना मन बना सकते हो कि भैया अब हमें Judiciary की तैयारी करनी है, तो अपना मन बना लो, right everyone. So with this I end my session. अगर आप लोगों को कुछ भी पूछना है, you can ask me anything. Yes सर ट्वेल्व प्लस टू मिलेगा थर्टी फाइव के में। यस, ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व मिलेगा, यानी कि बारह महीने की सब्सक्रिप्शन तो आपको मिलनी थी, बारह महीने की आपको एक्स्ट्रा मिल रही है। चौबीस महीने, दो साल आप जो मर्जी यहाँ पर पढ़िए, लाइव लीजिए, रिकॉर्डिंग क्लासेस लिए, टू इयर्स के लिए आपके पास सब्सक्रिप्शन रहेगी। प्लस वो भी आपको इस समय thirty four thousand triple nine में मिल रही है, जो कि फिफ्टी परसेंट ऑफ पे। Link is available in the description box, इसी वीडियो के नीचे जो, जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स अवेलेबल है वहां पे लिंक अवेलेबल है। So punishment should be same for boy as well as for girl in the consensual sex for the juveniles. Free link is also in the description box, free link भी वहीं पर है, फ्री लिंक भी वहीं पर है, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, वीडियो के नीचे, दैट्स इट। सर पीपी को क्या क्या फैसिलिटी मिलता है कोलकाता में बताइए। पीपी मींस पब्लिक प्रोसिक्यूटर, मतलब स्टेट गवर्नमेंट का एडवोकेट, हर जगह पे उनको स्टेट को रिप्रेजेंट करने को मिलता है। कोई भी क्रिमिनल केस है वो स्टेट को रिप्रेजेंट करती है, कोई भी यहाँ पे केस होता है, right. Anyone, anyone else, any question? All right then, this is it with the lecture. I will see you guys again tomorrow in the special classes as well. Link आपको अवेलेबल है, आप लोगों को डायरेक्टली आना है, नहीं तो आप लोग ये पर्टिकुलर जो नंबर दिया हुआ है ना, अगर आपको कोई भी तकलीफ होती है आप इस नंबर पे कॉल कीजिए, eight five eight five eight five eight five eight five, आप इस नंबर पे कॉल कीजिए। Each and everything will be tell, will be explain to you कैसे क्लासेस को एक्सेस करना है। वैसे तो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक एक चीज़ अवेलेबल है, नहीं तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हो। और डायरेक्टली कल हम आपको मिलते हैं स्पेशल क्लासेस में भी, जो कि फ्री क्लासेस हैं। एंड फिर से कल रात को मिलूंगा आपको दस बजे, जहां पर हम लोग डिस्कस करेंगे कि वाई मेन इन india, क्योंकि हम लोग बात करते हैं कि नेशनल कमीशन फॉर वुमेन तो है, राइट, हमारे देश में नेशनल कमीशन फॉर वुमेन है, और हमें यह भी देखने को मिलता है कि वुमेन को अब रिजर्वेशन भी मिल रहा है, which is a good good step, right. National commission for women है, होना भी चाहिए। क्या लड़कों के अगेंस्ट ऑफेंसेस नहीं होते? होते हैं, और पिछले कुछ सालों से लगभग लगभग पिछले एक डिकेड से बहुत ज्यादा होते हैं। क्या नेशनल कमीशन फॉर मेन होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? क्या ये भी इक्वालिटी का ग्राउंड होता है कि नहीं होता, राइट? तो this we will talk tomorrow at ten P M on YouTube. I will see you guys again. Thank you so much. Jai Hind. Take care.